सश्वेकाल नमस्कार सारे अनू चेतन भारत लर्निंग देविश्टो हाड़ा स्वागत है अते अज जापा पढ़ांगे महाराजा रंजीत सिंग दे बारे शेरे पंजाब महाराजा रंजीत सिंग सरदार जसा सिंग आलू वालिया दी मौत तो बाद दल खाल सा दी कोई एक्जिस्टेंस नहीं रन दी अते वखवख मिसला जो पंजाबियां बारा मिसला हों दिया हन उनना दे सरदार अपनी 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 किंग्डम्स दे तरा मिसला नू जो है चलोना शुरू कर दिन दे हन ता आज जापा महाराजा रंजीत सिंग दे बारे पढ़ांगे महाराजा रंजीत सिंग नू एक संगठेत राज कायम करन दे ले याद किता जन्दा है ता एक मिसल सी शुकर चकिया मिसल जिसनू की बुड़ा सिंग ने इस दे स्थापना किती सी ता इस दे सरदार महा सिंग पुत्तर सन महाराजा रंजीत सिंह, राइट, बचपन दे विच उनना नू जो है चेचक होन करके उनना धी खबी आख दी रोशनी चली जन्दी है, ता महाराजा रंजीत सिंह दी माता, सन सरदार्नी राजकौर, महाराजा गजपत सिंह अफ जीन्द दी पुत्तरी सन, इसे तरह ही महाराजा रंजीत सिंह नी भी अपने राजदा विस्थार कर ली, कई मैट्रिमोनियल अलाइंसेज किते, कई मिसल दे जो सरदार सन उनना दे नाल, मित्तरता पूरुवक संबंध कायम किते, अथे कईया नू हरा के अपने राजदा उनना ने विस्थार किता सी, अधे कई मिसल जिमे की अपकर दिया कि अलो वालिया मिसल दे नाल मित्तर ता पूर्वक संबंध कायम किते सन अते उसनु भी अपने राज देविच मिला के 1821 वी देविच उनना ने अपने अपनू पंजाब दा महाराजा कोशित कर दिता सी. महाराजर रंजीट सिंह बोहत ही काबिल रूलर सनो अपनी प्रजाद दे दुख सुखदा मिनलब भाछथ ख्याल रख दे सनु राइट ता उनना दी प्रजा देविकश उनना दे कोट देविकश हर तरम दे लोका नू जहा है समार अधिकार दित्ते जांदे सनु उनना नू इक को जहा जो है इजदत जो है सनमान बक्षिया जान्दा सी। महराजा रंजीत सिंग् ने इस तारा सोनद इनमें इस इतों लह॔र नो अपनी कैपिटल बनाया सी। तहां महराजा रंजीत सिंग् ने कई जितनां जो है कई लडाइयां लड़ियां तिस तरह की Conquest of Lahore, Conquest of Amritsar अते इसारी हैं जी तर तुसी देख सकते हो Conquest of Multan ता उननाने विशाल राज कायम किता सी एक छोटी जही मिसल तो लेके उननाने बहुत वड़ा राज कायम कर लिया सी ठीके ता उनना दे राज दा मतलब एनना शक्ती शाली महाराजा रंजीत सिंग दी शक्सियत सी उनने ब्रॉड माइंडेड सन एनने सुतंतर ख्यालां दे सन की अंग्रेज हकूमत वी महाराजा रंजीत सिंग दे नाल कोई पंगालन तो जो है कतरों दी सी इसलिए महाराजा रंजीत सिंग ने अमरिच सर्दी ट्रीटी किती हुई सी अंग्रेजी हकूमत देनाल अमरिच सर्दी ट्रीटी की सी की दर्या सतलूज जो है अंग्रेजी हकूमत अते महाराजा रंजीत सिंग दे राज देविचकार जो है एक बाउंडरी दा काम करदा सी सतलूज दर्या दे जो नौर्थ वेस्ट पार्ट जो सी जिते महाराजा रंजीत सिंग दा राज सी त्रीटी दे विचे डिसाइड किता गया सी कि उस पार्ट दे विच अंग्रेजान दी कोई दखल अंदाजी नहीं होवेगी आते जो दर्या सतलूज दा इस्टन पार्ट है जो कि अंग्रेजी हकोमत दे अधिकार दिविच सी ओथे महाराजा रंजीत सिंग आपनिया कोई गतिविदियां नहीं रखनगे आते दोहां तिरांदे विच कारों जो कोई भी मतलब इस दा उलंगन करदा है ता इस ट्रीटी नू जो है नल मन्या जाएगा इस ट्रीटी दा जो है एंड मन्या जाएगा तेकास इक और हो त्रीटी महाराजारंजीत सिंह ने किती हुई सी ऊची ट्राइपार्टाइट ट्रीटी त्रीके संपास जो हे याद रख सकते हुई इस तो बाद करेगन PAT I. जो है महाराजा रंजीत सिंह दे टाइम ते चार प्रोविंसे दे विच डिवाइड़ सी, लहोर, मुलतान, कश्मीर अते पेशावर, राइट, ता एहे चारो प्रोविंस जो सन इनना गवर्न करन दे लिए निजाम लगाया हुया सी, ठीक है इनना सारे निजाम लगाया हुया सिह राइट, इस तरहा महाराजा रंजीत सिंह ने बहुत ही ऑर्गिनाइज़ वर्म दे बिच अपने राजदी स्थापना किती हुई सी, महाराजा रंजीत सिंह विच उन्ना सेना सी, ता बहुत ही शक्ती शाली सी ठीक है, जो है शक्तिशाली बनाया होया सी, सेना दी जो है सिखलाई किती होई सी, निपॉलियन बोनापार्ट दी जो पंग किती होई सेना सी, उस दे विचो दो अफसर महाराजा रंजीत सिंग ने अपनी सेना दी सिखलाई दे लई बुलाय सन, ठीके, उनना दे नाम तुसी याद पंजाबी फॉर्ज जोइन करन वाले पहले है यॉर्पियन सन, देख साग देओ कि महाराजा रंजीत सेन्ग अपनी प्रजा दे लई बहुत कर दे सन, महाराजा रंजीत सेन्ग तरम निर्पक ख्याला देवी सन, उनना ने बोहत कई मंदरां देवस्ते, कई मंदरां दी सोना दान किता सि, आपणी हमांचल दे गांगढां दे वाले प्रजा मुखी मंदर दे वुचितमी मंदर देवी प्रोफरन ने जो है सोना दान किता सी. माछा सर्णी बब्स प्रजान हमा रंजीत सिंग महा रंजीत सिंगो प्र Alberta दे के और धूंड़ा रंजीत सांग है कि भ बहुत सिखलाई देविच उन्ना दी हेल्प किती सी, उन्ना दी मेंटर मतलब विक्तरा नाल रहे सन हो, ठीके, क्योंकि महाराजर रंजीत सिंह बहुत चोटी उमर देविच ही, गदी ते बैठ गए सन, वो सिरफ बारा साल दी सन, जद उन्ना दी पिता दी मौत हो चुकती सी, अपा पड़ दे हैं कोहे नूर, कोहे नूर 679 ईस्वी देविच नादिरिशा दिली दे एंपरर्त लूग के लिना जान दा है, ठीके, कोहे नूर नाम है, नादिरशा दा ही दित्ता होया है, कोहे नूर दा मतलब है, रोशनी दा परबत, ठीके, इस मीनिंग्याद रक्षन बाद नादिर शाह तो मतलब अधिर अबदाली कोल ने चला जनादा है कोहिनूर एहमद शाह अबदाली कोल की जञाएं अधिर शाह जमन प्राइप शुजा उस टाइम कश्मीर दी जेल ले भीचे प्रिजर होनदा है राइट शाह शुजा दी वाइफ महाराजा अंजीत पती दी मतलब रक्षा कर दें जे तुसी मेरे पती दी लाइफ सेव कर दें ता मतलब कोहे नूर तो अनू असी दे दवांगे ता महराजा रंजीत सिंग ने शाशुजा दी लाइफ दी रक्षा किती अते कोहे नूर महराजा रंजीत सिंग को आ जानदा है ता महराजा रंजी ठीके मुक्त भी तारन नहीं कर दे संग ता इही तुसरे मुतलब देख सब देओ उस्तो बाद महाराजा दलीप सिंग कोल आ जानदा है ultimately कोहिनूर महाराजा दलीप सिंग कोल आ जान दे गाराजा दे बारे पा जान दे है अते 1899 एस्वी देविश्टा फिर पंजाब नू बरतानवी सामराज देया दीन कर लिया जानदा है, right? महाराजा दिलीप सिंग तो बाद इस तरह कोहे नूर जो है फिर बरतानवी सामराज को पौँच जानदा है, right? महाराजा रंजीत सिंग दे सक्सेसर्स, 1899 एस्वी देविच महाराजा रंजीत सिंग पैरलिसस करके मौट हो ज़न दी है तह उस तो बाद पंजाब देविच इिंस्टैबिलिटी जी आ जन दी हैं, क्योंकि उन्ना दे जो सक्सेसर्स अन, टोह एंन्ने जादा मतलब कि ते बैठता है, he was a very weak ruler, ठीक है, ओहो अपने पत्नी दे रिष्टेदार नू मतलब दे दिन दा है अपनी राजदी वागडोर, जिस करके उस दी अपने परदानमंतरी दे नल नहीं बन दी, ठीक है, हौली हौली ता मतलब उस दा परदानमंतरी जो है, खड़क सिंग दे पुत आते खड़क सिंग दी पतनी चंद कोर गड़ी ते अपना अधिकार जतों दी है, ठीक है, पर चंद कोर दी कॉंस्पिरेसी दे विच जो है, उस न उमरवा दिता जानदा है, ता इस तो बाद शेर सिंग गड़ी ते बैठदा है, फिर अल्टिमेटली दलीब सिंग जो है ग अंजाब नू बरतानवी सामराज देदीन कर लिया जानदा है, ता फर्स्ट एंग्लो सिख वार दे बारिया पापड़ दे हां, फर्स्ट एंग्लो सिख वार दे विच सब तो पहला सी बैटल आफ मुद की, बैटल आफ मुद की दे विच अंग्रेजा दी अगवाई कर रह सन लाल सिंग अते शेर सिंग, ठीक है, लाल सिंग अते शेर सिंग दी तोखे दे कारण, वो अपनी सेना दे नाल अपने जो है, सिखा दे नाल तोखा कर दे है, अधर्वाइस ता मतलब सिख बहुत ही बहादरी दे नाल लड़े, पर एना दी, तो एना दे दिते तोखे दे क पारन सिख्खानु हार दा सामना करना पेंदा है, ठीक है, इसे तरह बैटल ऑफ फिरोज शहर देविच हुनदा है, इथे भी लाल सिंग अधे शेर सिंग जो है अपनी सेनादे नाल तो खा कर दिया जिसकर के उनानु डिफीट दा सामना करना पेंदा है, उस तो बाद है जिसदे विच अधे अटेक कर दिन दे हन, सर हैंडरी स्मिथ उनना नू जो है रिजिस्ट करन दा बहुत ही अपना पूरा जोर अजमाईश कर दे हन, पूरी जोर लगां दे हन, पर सर हैंडरी स्मिथ नू रंजोज सिंग मजीठिया दी सेना जो है रा दिन दी है, उस तो ब बैटल ऑफ सब्राओं, है डिसिसव बैटल हुंदी है, जिस दे विच वी सिखान दी, सिखानो हार्द सामना करना पेंदा है, अगें पर दे सेम रिजन, टेज सिंग अते लाल सिंग अपनी सेना दे नाल तोखा कर दे हन, ठीक है, शाम सिंग अटारी वाला बहुत बहादरी नाल लड़दा है, परन्तु अपने अगवादी दिते तोखेदे कारन सिखानों हार्दा मूं देखना पेंदा है, उस तो बाद कर दे हैं, अपा सेकिंड एंगलो सिख वार, सेकिंड एंगलो सिख वार दे विच सब तो पहला है, बैटल ऑफ राम नगर, जिस दे विच नगरे जिख आउंदी है, ऍमितल विच घृईन वाला धे इंगलो सिख भिच सब उल्के तो बरी तरह रा हार ऑला देविच सब तो बुरी तरह आँ हार उजान दी बैटल अधा विच घृउन है, जदो तो पारत अउंदी है, सब थो बुरी हार उनना देखनी है, बैटल नेक्स्ट है Battle of Gujarat Battle of Gujarat dič giving how and HongHey है राइट इह चनाफ दर्यादे कंडे थी अपदेख सकते हैं थीक अ ein ते बेटल ऑफ गुजराट दे विच की खास गल खी कू聊 के लिए दोना तिरांब वल्लों बंदुकां दी वर्तो किती जानधी है। ज़ते अंग्रेजं गास बेटल ऑफ गण्हस threat ौ 파ॉद Contra sucf ही आदुना चिक्षित , बैटल दा नाम सी, ता बैटल अफ गुजरात नू बैटल अफ गुजरात नू बैटल अफ गन्स दे नाम नल जाने आ जन्दा है ता इस तो बाद दो एंग्लो सिख वार्स दे विच मतलब की हार दा सामना करन तो बाद जो दूसरी एंगलो सिख्वार दे विच सिखानू हार दा सामना करना पेंदा है था उस तो बाद सिखान को ल एननी ताकत नहीं बच दी कि यो हो बरतानवी समराज दा मुकाबला कर सकन ता एस करके लॉर्ड डल्हॉजी अठारा सो अननजा एस्वी दे विच एक एलान दे रहीं पंजाब नू जो है बरतानवी समराज दे विच मिला लेंदा है राइट ता सो आज एना ही थेंक यू सो मच